अब्वे के दशक में हमें कई सारे टैलेंटेड और चार्मिंग परसनालटी वाले अभिनेता देखने को मिले हैं जिन्होंने बॉलिवुड की हिट फिल्मों में काम करके खूब धन दौलत कमाई है पर आज वहीं अभिनेता बिल्कुल कंगाल हो चुके हैं जिनके पास अपन गरीब अभिनेताओं से रूबरू करा कर बताने वाले हैं कि आखिर उन में से कौन जी रहा है गरीबी की जिन्गी तो चलिए जानते हैं उनके बारे में बॉलिवड के नवाब सेफ अली खान नब्बे के दशक के काफी मशूर अभिनेता रहे हैं जिन्होंने एक से बढ़कर एक कई फिल्मों में काम किया है और खूब सारी धन दौलत कमाई है साथ ये पटोदी खांदान के वारिस भी है इसलिए इनके पास धन दौलत की कोई क अग्जूरियस लाइफस्टाइल जी रहे हैं बॉलिवड के खिलाडी अक्षे कुमार के बारे में बात की जाया तो आपको बता दें कि ये तो साल में हमेशा 3-4 फिल्में करते हैं जिसके जर्ये ये काफी धन दौलत कमा लेते हैं तब ही तो ये आज राजा महराजा वाली लाइफस्टाइल जी रहे हैं बॉलिवड के जाने माने अभी नहीं है बात करें तो आपको बता दें कि ये काफी टाइम से लाइम लाइट में नखर नहीं आ रहे हैं जिसके चलते दरशक सोच रहे हैं कि इनके पास पैसो की कमी हो गई है तब ही आजकल ये चका चौन से द जिसके ये मालिक है और जिनके जर्ये ये करोडों रुपे खमाते हैं तभी तो ये काफी शान और शौकत वाली जिन्गी जीते हैं। पूरी तरह से गायब हो चुके हैं जनके पास कोई भी काम धंधा नहीं बचा है। इसलिए तो आज ये काफी गरीबी की जिन्दगी जी रहे हैं। अभिनेता उदै चोपड़ा भी आज बॉलिवड इंडास्ट्री से काफी दूर हो चुके हैं। पर ये ये श्राज फिल्म्स के आधे मालिक हैं जिसकी बदौलत इनके पास करोडों रुपे हैं। जिनकी बदौलत ये काफी आलिशान और लक्जूरियस लाइफ जी रहे है अंत में अगर बात की जाए कि इन सभी अभिनेताओं में से कौन सा अभिनेता गरीबी की जिनकी जी रहा है तो वो कोई और नहीं बलकि हरीश कुमार है जो आज बेहद ही गरीबी की जिनकी जी रहे हैं। तो दोस्तों आपको इन सभी अभिनेताओं में से कौन सा अभिनेत गरीब लगता है आप हमें उनका नाम कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें